Everyone welcome to electrical department. एक बार फिर से आप लोगों के लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है सुजलॉन कंपनी की तरफ से। सुजलॉन कंपनी जो है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर फील्ड में वर्क करती है और इसमें Diploma TRAINEE की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसके लिए डिप्लोमा के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। इस वैकेंसी की बात करें तो इसमें आपको कंपनी की तरफ से फ्री अकोमोडेशन और बहुत ही अच्छा सैलरी और सारी फैसिलिटीज़ आपको कंपनी की तरफ से देखने को मिल जाएगा। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, जॉब रोल क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इन सभी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए ऐसे ही जॉब अपडेट पाने के लिए। देख सकते हैं ये वैकेंसी निकाली गई है सुजलॉन ग्रुप की तरफ से। सुजलॉन कंपनी जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में वर्क करती है। अभी इसमें कुछ दिन पहले भी वैकेंसी आई थी जिसका वॉक इन इंटरव्यू मध्य प्रदेश में था। तो काफ़ी स्टूडेंट जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं वॉक इन इंटरव्यू अटेंड किए थे और काफ़ी स्टूडेंट का इसमें सिलेक्शन भी हुआ है और ऑफर लेटर भी आ चुका है। एक डिटेल वीडियो जल्दी हम प्रोवाइड करेंगे, इसमें क्या फैसिलिटीज़ मिलता है, कितना सैलरी मिलता है और एकोमोडेशन के बारे में। फिर से यहाँ पर अगर आप सुजलॉन कंपनी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए वैकेंसीज हैं, जिसमें आपका जो कंपनी होगा सुजलॉन ग्रुप कंपनी का नाम है। और यहाँ पर आपको जो सैलरी देखने को मिलेगा स्टार्टिंग में टू लाख पर एनम का आपको इसमें सीटीसी देखने को मिलेगा, जो कि एक अच्छा सैलरी माना जा सकता है डिप्लोमा के एंट्री लेवल पर। ठीक है, यहाँ पर इसमें ज़्यादातर जो वैकेंसीज निकलती हैं आपको बता देते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छा होता है, इस बार इस बार भी यहाँ पर देख सकते हैं अस्सी वैकेंसीज निकाली गई हैं और अभी ये वैकेंसी एक दिन पहले ही पोस्ट की गई है। और आपको इसमें ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना होगा। वॉक इन इंटरव्यू के लिए काफ़ी टाइम है तो आप लोग इसके लिए प्लान कर सकते हैं। दस जून को यहाँ पर देख सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है और ये ओपन रिक्रूटमेंट है तो कोई भी यहाँ पर जा सकता है। देख सकते हैं राजस्थान में है, government polytechnic college Jodhpur Rajasthan, यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है और इसमें मेल और फीमेल देख सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसमें जा सकती हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करें तो डिप्लोमा के कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, तो अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल ब्रांच से या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच से और आप दो हज़ार बाईस, तेईस या फिर चौबीस के पास आउट है, यानी आपका डिप्लोमा दो हज़ार चौबीस में कंप्लीट होगा, तब भी आप इसमें जा सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू के लिए। रजिस्ट्रेशन इसमें स्टार्ट हो जाएगा जिस दिन आपका वॉक इन इंटरव्यू होगा। वेन्यू दिया गया है और देख सकते हैं लिखा गया है इसमें कि मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकती हैं। आपका जो कंपनी का डिटेल नाम यहाँ पर देख सकते हैं सुजलॉन ग्लोबल सर्विस लिमिटेड। और आपका जो वर्क होगा, किस डिपार्टमेंट में वर्क होगा, तो O M S operation and maintenance service में आपको वर्क देखने को मिलेगा। जो आपका डिजिग्नेशन होगा वो डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोस्ट पर होगा। इसके बाद जैसे आपका ट्रेनिंग की पोजीशन कंप्लीट हो जाता है तो आपका इसमें जूनियर इंजीनियर की पोजीशन पर आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका डिप्लोमा में मिनिमम 45 परसेंट मार्क होना चाहिए और कोई भी आपका मेडिकल हिस्ट्री पहले का नहीं होना चाहिए। आपका एज जो है वो 24 साल से अधिक नहीं होना चाहिए। इस वैकेंसी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको एक बात पहले से ध्यान रखना होगा कि वहाँ पर जो वाइन टरबाइन के टावर होते हैं वहाँ पर आपको चढ़ाया जाएगा। मतलब कि एक टेस्ट होता है एक प्रकार का, वो टेस्ट आपको आपको पास करना पड़ेगा। पैकेज की बात करें, टू एल का पैकेज है और कंपनी की तरफ से सभी प्रकार की फैसिलिटीज़ देखने को मिलेगा, लाइक बैचलर शेयर्ड एकोमोडेशन हो गया, transport facility, canteen facility, mediclaim facility, accidental policy, ये सभी फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो काफ़ी स्टूडेंट ने एक्सपीरियंस शेयर किया है हमसे जो वॉक इन इंटरव्यू अटेंड किए थे। तो सबसे पहले वहाँ पर जाएंगे तो आपको एक फॉर्म भरना पड़ता है। इसके बाद आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होता है, जो ऑनलाइन टेस्ट होता है वो आपको मोबाइल पर ही होता है, व्हाट्सएप गूगल ड्राइव के थ्रू, ठीक है, जिसमें इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के क्वेश्चंस होते हैं, आपको वहाँ पर सॉल्व करने होते हैं। एक ही दिन, जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उसी दिन आपका टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और सारा पर मतलब सारा प्रोसेस एक ही दिन में कंप्लीट करा जाता है और उसी टाइम आपको ऑफर लेटर भी मिल जाता है। जो ऑफर लेटर मिलता है वो प्रोविजनल ऑफर लेटर होता है। इसके बाद मेन ऑफर लेटर आपको कुछ दिन बाद देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका इंटरव्यू होगा और इसके बाद आपका मेडिकल, इसके बाद फाइनल ज्वाइनिंग हो जाता है। जो भी कैंडिडेट वहाँ पर जाएंगे इंटरव्यू के लिए तो यहाँ पर आप अपना साथ में एंड्रॉयड मोबाइल लेके जाइएगा और अपना सीवी का फोटो कॉपी, पासपोर्ट का साइज़ का फोटो कॉपी, एक पेन, ठीक है, और आपके मोबाइल में इंटरनेट व्हाट्सएप होना चाहिए, ठीक है। परमानेंट जॉब है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है। आपका जो इंडस्ट्री होगा पावर वाइन टाइप का इंडस्ट्री है, तो काफ़ी अच्छी कंपनी है। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं, Suzlon one of the best company है, ठीक है। देखिए काफ़ी स्टूडेंट कहते हैं कि ऑनलाइन इंटरव्यू वाला वैकेंसी लेकर आइए, तो देखिए ऑनलाइन इंटरव्यू जो ऑनलाइन प्रोसेस होता है उससे अच्छा होता है आपका वॉक इन इंटरव्यू। वहाँ पर क्या होता है कि आपको मेल के लिए वेट नहीं करना पड़ता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट अप्लाई करते हैं तो किसी के पास मेल आता है, किसी के पास मेल नहीं आता है। लेकिन बाकी इंटरव्यू में ऐसा कुछ नहीं होता है, आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा, आप वहाँ पर डायरेक्ट इंटरव्यू देंगे और उसी दिन आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। किसी भी प्रोसेस के लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है, जरूर से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने का लिंक हमने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।